वीडियो लाइक जरूर कर लिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरण सब्सक्राइब कर लिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहें उनके समय पर जो भी घटित घटनाय हुई प्रमुक उनको एक साथ लिष्ट के फॉर में देखने वाले हैं अगर आप न्यू है इस चैनल पर तो ये क्लास डेली दोपर एक बज़े आती है और इस क्लास की पीडियप प्राप्ट करने के लिए आप गूगल प्ले स्टोर पर जा करके स्टडी फॉर सेवल सर्विसे स्कायब डाउन नोट कर सकते हैं और वहाँ पर आपको सारी पीडियप मिल जाएंगी ग्यांसर कूपन कोड अप्लाई करके आपको 20% का डिसकाउंट भी मिल जाएंगे इसके साथ-साथ आप अदर भी किसी एक कंपेटीटी एक्जाम की प्रिपेशन कर रहे हैं करते हैं तो आज हम लोग को इसमें पढ़ना है गवर्नर जनरल सबसे पहले और उनके समय पर कौन कौन सी प्रमुक घटनाय घटित होती गई उनको डिसकस करेंगे तो इसमें सबसे पहले जो गवर्नर जनरल है वो वारें हेस्टिंग है जिसका समय रहता है 1773 से 1785 अब इसके समय पर देखी सबसे पहले तो आपको डेट ही याद आखनी है कि इनका टाइम पीरिड क्या रहता है तो 1773 to 1785 पहले तो Warren Hastings का टाइम ही याद कर लिजे फिर इसके समय पर आता है 1773 का Regulating Act और 1781 का अधिनियम BC के समय पर आता है इस अधिनियम के द्वारा Governor General और उसकी Council और कलकत्ता उचने आयाल है कि मंदि सक्तियों का कारेचेत्र इस पर श्ट्रूप से विभाजित कर दिया गया था इसी के समय पर 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट आता है और 1774 का रोहिला युद्ध भी Warren Hastings के समय पर होता है इसी के समय पर महाराजा होते हैं नंद कुमार इनको फासी दी गई थी पांच अगर 1775 को प्रथम मराठा युद्ध याद रखिए तो 1775 से 1782 में होता है प्रथम आंगल मराठा युद्ध और सालबाई की संदी से युद्ध समाप्त होता है 1782 में वो भी Warren Hastings के समय पर हुआ दृती मैसूर युद्ध भी 1780 से 1784 दृती आंगर मैसूर युद्ध भी Warren Hastings के समय पर आपने देखा देखे सारे आंगर मैसूर युद्ध में आपको पढ़ा चुकी हूँ पिछली क्लासिस में बनारस की राज़त चैथ सिंग के साथ इसके विवादास पर संबंध थे अवद की बेगमों से जात्ती की थी इसने इसके कारण हेस्टिंग पर इंगलाइन वापस लोटने पर महावियो भी चलाया गया था और 1784 में इसियाटिक सोसाइटी और बंगाल की नीव इसी के साशनकाल में रखी गई थी इसके समय पर आप देखेंगे रगुलेटिंग एक जो 1773 का था इसके तहट बिटिस संसत केतवारा बंगाल में पहली बार कॉलेजिस्ट सरकार की विवस्था की गई थी और इस सरकार में अध्यक्ष होते थे और चार अन्य सदसे होते थे इनका भी प्रावधान किया गया था अध्यक्ष को कहा गया गवर्नर जनरल ठीक है तो यहाँ पर अध्यक्ष का पदनाम अलग कर दिया गया गवर्नर जनरल वोरेन हेस्टिंग 2764 इसवी में बंगाल का पहला गवेर्नर जनरल नीव disse kia गया था सुरच्चा प्रकोष्ट या घेरे की नीती अगर पूचा जाए किस्से सम्बंधित है तो इस्से सम्बंधित थे वोरेन हेस्टिंग और Lord Way civ वारेन हेस्टिंग के अन्यायपूर और निरंकुष कालियों पर आप देखेंगे जब वो वापस जाता है तो उस पर महावयोग चलाया जाता है जो की 1788 से 1795 अबे तक चलता रहा था तो ये बात होगी वारेन हेस्टिंग की जो भंगाल का प्रथम गवर्नर जेनल था इसी की समय पे आप देख रहे हैं आंग मराथा युद्ध होता है दिती आंग मैसूर युद्ध होता है बंगाल में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना होती 1784 में तो कुछ प्रमुग याद रखना है जिनसे की आप से प्रश्ण पूछ लिया जाए या फिर इसको ही क्रोनोलोजी में लगाने को आए गवर्नर जेनरल को तो आपको डेट याद रखने हैं वारेन हेस्टिंग के बाद आपको याद रखना है कार्ण वालिस को जिसका समय रहता है 1786 से 1793 दिती आंग्ल मैसूर हुआ वारेन हेस्टिंग के समय पर तो तिती आंग्ल मैसूर युद्ध हो जाता है कॉर्ण वालिस के समय पर और सी रंग पट्टम की संदी से समाप्थ होता है तो इस युद्ध का समय क्या था 1790 से 1792 1792 में सी रंग पट्टम की संदी के साथ है युद्ध समाप्थ हो जाता है कॉर्ण वालिस कोड का भी निर्मार इसने कराया था 1793 में जिसमें कई न्याईक सुधार किये गए सामानी प्रशाशन का राजश्य प्रशाशन से प्रथक करण किया गया बंगाल में इस थाई बं बंगाल के बीच भारती न्याईधीसों से युक्त जीला फोसदार यदालतों को समाप्थ किया गया और उसके इस्थान पर चार भमड करने वाले न्याईले बनाए गये तीन बंगाल के लिए और एक बिहार के लिए इसी कॉर्ण वालिस ने भारत में कानून की आपको याद रखना है वो है जॉल सोर इसका समय रहता 1793 से 1798 तो इसी के समय पर 1793 का चार्टर इजनी अमाता है निजाम और मराठों के बीच जो खुर्दा का युद्धोता 1795 में वो जॉल सोर के समय पर ही हुआ था इसके बाद इंपोर्टेंट है वेलिजली को याद 1798 इसवी से 1805 तो टाइम पीरिड जरूर याद रखिएगा इसके समय पर आती है सहायक संदी इसी ने प्रारम किया वेलिजली ने 1798 में सबसे पहले है संदी हैदराबाद के निजाम के साथ किया गया था तो तीसरा हम लोग देख चुके हैं आंगल मैसूर युदृ चौथ 1798 में सूरत 1800 में करनाटक 1801 में इन जगों का इन छेत्रों का प्रशासन सीधे अपने हाथ में लिया जाता है और 1802 में इसी के समय पे होती है बसीन की संदी अव्याद ये करना है कि वेलिजली के द्वारा जो सहायक संदी लागू की गई थी इसके तहट कौन कौन से राजि तो सबसे पहले 1789 में हैदरबाद सूईकार करता है सहायक संदी लेकिन दुबारा फिर से 1200 में इसके साथ यही सहायक संदी की जाती है फिर है मैसूर 1799 में तंजोर है अक्टूबर 1799 अवद में नमंबर 1801 पेश्वा दिसंबर 1801 बरार के भोसले दिसंबर 1803 में सहायक संदी को स्विकार करते हैं इसके बाद सिंधिया 1804 में जोदपूर 1818, जैपूर 1818, मचेरी, बूंदी, भरतपूर ये सारे 1818 में सामिल हो जाते हैं आप इनको कोई भी टिक बना करके याद कर सकते हैं लेकिन इनको याद करना जरूरी है जैसे कि सबसे पहले कौन सा राजी सामिल हुआ हैदराबाद तो आप H, M, T करके ऐसे कर सकते हैं फिर A, P, B, S इस तरह से कोई भी टिक बना करके आप इसीरियल याद कर सकते हैं क्योंकि इनकी डेट पूछी जाती है अक्सर करके इनसे प्रशन बनते ही हैं आप पिछले प्रशन पत उठा करके देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा इसके बाद देखिए समय आता है सर जोर्ज बारलो का 1805 से 1807 तक रहता है और इसी के समय पे वेलोर का सिपाही विद्रो होता है ये क्रोनोलोजी में लगाने को प्रशन पूछा जा चुका है इसकी डेट या दखिएगा 1806 में लॉर्ड मिंटो प्रथम का साशन काल इसके बाद 1807 से 1813 के बीच और रंजीत सिंग के साथ यामरत सर की संदी करता 1809 में अगला कारिकाल आता है लॉर्ड हेस्टिंग का जो 1813 से 1823 इसभी तक रहता है इसके समय पर होता अंग्रेज नेपाल युद्ध 1814 से 1816 के बीच और सगौली की संदी होती ही जो की 1816 में इसी से इस युद्ध की समापती हो जाती है तती आंग्र मराथा युद्ध 1817 से 1819 तक चला तथा मराथा परिसंग का कंपनी के सामराज में विलय बीसी के समय पर हुआ बंबई प्रेसिडेंसी की स्थापना 1818 में हुई पिंडारियों का दमन बीसी के समय पर किया गया 1817 से 1818 के बीच सिंधिया के साथ संदी की गए 1817 में और मद्रास के गवर्नर टॉमस मुन्रो द्वारा रैयत वारी बंदोबस्त लागू किया गया था हेस्टिंग के समय पर ही 1820 में ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है बिल्कुल नहीं भूलना है तो आपको हेस्टिंग के लिया जाता है 1826 में नेक्स जो गवर्नर जनरल पढ़ना है वो लौड विल्यम बेनिटिक है या विल्यम बेनिटिक का जो समय है वो 1828 से 1835 है तो विल्यम ने जुलाई 1828 में गवर्नर जनरल का कारिभार समाला था इसी ने सती प्रिथा पर रोक लगाई थी 1829 में और करप् जो प्रशाशन है वो पूर्णता केंदी करत करने का प्रयास किया जाता है अर्था जो बंगाल का गवर्नर जनरल था इसी को बना दिया जाता है भारत का गवर्नर जनरल और जो यह विल्यम बेनिटिक था यह भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बना था 1835 का जो सिक्षा संबंधी प्रस्ताव था सिक्षा सुधार से रिलेटेट की अंग्रेजी भासा को ही सिक्षा का माध्यम बनाया जाएगा वो बेंटी के समय पर ही घोशना की गई थी इसके समय पर ही मैसूर, दूर्ग और कछार 1831 में मैसूर, दूर्ग 1834 में और कछार 1834 में इस सबका कंपरी सामराज में विले हो जाता है और या रंजीत सिंग के साथ निरंतर मित्रता की संदीर जारी रखता है कॉर्णवालिस द्वारा इस्थापित प्रांतिय पीरी और भ्रमण कारी जो न्यायाले थी इनकी समाप्ति कर दी जाती है और राजस्व आयुक्तों की नियुक्ति कर दी जाती है इसके बाद लॉड मिटकॉफ को पढ़ना है जिसका समय था 1835 से 1836 इस मिटकॉफ ने 1835 में जो प्रेस एक्ट पारित हुआ था जो समाचार पत्तों पर पाबंदी लगा दी गई थी उसको ये हटा देता है इसके बाद आता है आकलेंड इसका समय था 1836 से 1842 और इसी के समय पर होता है प्रथम अफगान व्युद्ध 1838 से 1842 के बीच और रंजी सिंकी मृत्यू भी आकलेंड के समय पर ही होती है 1849 इसवी में नेक्स्ट गवर्नर जनरल है एलन बेरो इसका समय था 1842 से 1844 इसके समय पर चार्ल्स नेपियर के नेतत में सिंदका विले हो जाता 1843 में और गौलियर के साथ युद्ध होता 1843 में फिर आता है हउर्डिंग प्रथम 1844 से 1848 इडि तक प्रथम अंग्रेज सिंख युद्ध के संदी इसी के समयपर हुई तो प्रथम अंग्रेज सिंख युद्ध हुआ कब 1445 से 1446 इसी लाहर की संदी ओती इस्थ district पर हुआ 1848-1849 इस वी के बीच पंजाब का कंपनी सामराज में विलय हो जाता है और ये विलय पत्र 29 मार्च 1849 को महाराजा दलीप सिंधारा हस्ताक्षिरित किये गए थे निशले बर्मा या पेगु काधी ग्रहण भी दलोजी के द्वारा किया गया कई बार पूछा गया 1852 में क्रोनोलोजी में लगाने के लिए आते हैं ये सारे जो फैक्ट्स है इसी के समय पर व्यबगत का सिंधान ताता है जो कि जिसके अंतरकर सबसे पहले 1788-48 में जैदपू 1854 में अवद 1856 में इनका कंपनी सामराज में विलैकर लिया जाता है वुटका सिक्षा संबंदी डिस्पैच आये था 1854 में तता इस्थानी भासा के स्कूलों तता सरकारी कॉलेजों की स्थापना भी की गई इसी के समय पर आता है रेलवे माइन्यूर जिसमें 1853 में पेसावर को आपस में जोड़ा गया और दो पैसे के सुल्प पर ही राष्ट्री डाख सेवा प्रारम कर दी गई थी दलहोजी के समय पर गंगा नहर को खोलने की घोशना की गई गये 1854 में प्रतेक प्रांत में लोक निर्माण विभाग की भी स्थापना होती दलहोजी के सम और विधुआ पुनर विवाधीनियम BC के समय पर आये था 1856 में फिर बाद करते हैं कैनिंग की 1856 से 1857 इसवी तक रहता है 1857 में कलकता मद्रास और बंबाई में ते ने विश्विद्याले की स्थापना इसही के समय पर होती है और इसही के समय पर होता 1857 का विद्रोग तो य इतने भी गवर्ने जनर पढ़ें उनकी डेट जरूरी आत कर लीजे उनके समय पर महत्रपूर्ण जो घटना क्रम हुए उनको भी प्रिपेर कर लीजे इस क्लास की पीडियप भी आप पा सकते हैं या दर कोई कोर्स परचेस करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिये गए हैं आप कॉंटेक्ट कर सकते हैं या फिर गूगल प्ले स्टोर पर जा करके स्टड़ी फॉर सिविल सर्विसे स्काइब डाउन्लोड कर लीजे सारे नए इनिशियेटिवस आपको उसी एप पर ही मिल जाएंगे और ग्यान सथ पूपन को अपलाई करके आ निवाद